हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. लहसुन का अचार बनाने के लिए लहसुन को छीलना बहुत ही टफ होता है। आज मैंने इसे बहुत ही आसानी से छील कर दिखाया है, तो आप देखिए कैसे मैंने किया है। इस तरीके से लहसुन को काट लेंगे। नीचे से पार्ट काटने के बाद मैं ऊपर की तरफ से भी इसे काट लूँगी। दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा इसे काट लेना है। सबसे पहले मैं सारे लहसुन को इसी तरीके से काट कर और एक थाली में जमा करूँगी। नीचे के पार्ट को इस तरीके से काट लिया मैंने। अब ऊपर के पार्ट को भी मैं इस तरीके से काट लूँगी। लहसुन की कलियों पे मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। एक सूखी कढ़ाई को मैं गैस के ऊपर चढ़ा दूँगी और इस तरीके से ये रख दूँगी और इसके ऊपर सारा लहसुन जो मैंने काट के रखा है ऊपर नीचे, उसे मैं डाल दूँगी। ये उसी तरीके से काम करेगा जिस तरीके से आप इसे हल्का सा तेल लगाने के बाद धूप में रखेंगे और उसके बाद इसे छुड़ाएंगे तो इस तरीके से छूट जाएगा। लेकिन अगर बारिश के दिनों में धूप नहीं है और आपको लहसुन का अचार खाना है तो आप इस तरीके को भी अपना सकते हैं। पाँच से छः मिनट इसे गर्म करने के बाद ये देखिए, आप देख सकते हैं कितनी आसानी से छिलके छूटने लगे हैं। इस तरीके से करने से लहसुन डायरेक्ट हीट में नहीं आता और ये ऊपर से धीरे-धीरे हीट में आता है और छिलके इस, इस तरीके से निकलने लगते हैं। तो मैं छिलकों को अलग कर दूंगी और लहसुन की कलियों को अलग निकाल लूँगी। यहाँ पे सारे लहसुन की कलियों को मैंने बहुत ही आसानी से निकाल लिया है। एक सूखी कढ़ाई में मैंने वन टेबल स्पून पीली सरसों, वन टेबल स्पून काली सरसों, वन एंड हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ मोटा saunf लिया है, जिसमें से थोड़ा सा मैंने बचा लिया है। इन सबको मैं लो फ्लेम पे तीन मिनट के लिए फ्राई करूँगी। ये देखिए फ्राई हो चुका है। इसे ठंडा करने के लिए मैं एक प्लेट में निकाल कर साइड में रख दूँगी। उसी कढ़ाई में मैंने एक कप तेल डाला है और इसको गर्म कर लूँगी। गर्म करने के बाद सारी लहसुन की कलियों को मैं इसमें डाल दूँगी और मीडियम फ्लेम पे इसे पकने दूँगी। भुने हुए मसालों के साथ मैंने वन एंड हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च ली है, साथ ही हाफ टी स्पून अजवाइन, वन टीस्पून मैंने यहाँ पे काला नमक डाला है, हाफ टी स्पून सादा नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हींग डालकर मैंने इसे अच्छी तरीके से पीस लिया है। बहुत महीन नहीं पीसना है इसे। वन टेबल स्पून मैंने इसमें आमचूर पाउडर डालकर मिक्स कर दिया। पाँच मिनट हो गए हैं लहसुन को फ्राई करते हुए। मैंने इसमें करी पत्ता डाल दिया है और इसे तीन से चार मिनट और फ्राई करेंगे। वन फोर्थ टी स्पून मैंने यहाँ पे हींग डाल दिया है। आठ से नौ मिनट ये फ्राई हो चुका है। इसे मैंने ठंडा होने के लिए अलग निकाल दिया। वन फोर्थ टी स्पून मेथी दाना, वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन और थोड़ा सा saunf जो मैंने बचाया था वो मैंने डाल दिया है। साथ ही हाफ़ टी स्पून kalaunji और भुने पिसे हुए सारे मसाले मैंने इसमें डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। मैंने मसालों में नमक डाला था, लेकिन फिर अभी इस समय भी मैं इसमें काला नमक और सादा नमक डालूँगी स्वाद के अनुसार। इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें वन टेबल स्पून vinegar डाल रही हूँ। अचार बनकर तैयार है। अब मसाले दो से तीन घंटे में फूल जाएँगे तो आप इसे दो से तीन घंटे बाद भी खा सकते हैं। और ये लंबे समय तक चलने वाला बहुत ही टेस्टी अचार है। आप भी इसे ट्राई कीजिए। दोस्तों, वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।